नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Gardening Point में। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही खास है, इसलिए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आज हम बात करने वाले हैं leaf mould या leaf compost के बारे में। आज हम जानेंगे कि बिना एक रुपये खर्च किए हम घर पे ही बेस्ट क्वालिटी का leaf compost कैसे तैयार कर सकते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, यह एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है, इसे बनाने में थोड़ा वक्त लगता है, इसलिए इसे बनाने में थोड़ा सा पेशेंस की ज़रूरत होती है। हालांकि आपको यह ऑनलाइन भी मिल जाएगा, बट ऑनलाइन आपको जो भी leaf compost मिलेगा उसे केमिकल के द्वारा जल्द से जल्द डिकम्पोज करके बनाया गया होता है, इसीलिए ना तो वह हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक होता है और ना ही उसकी क्वालिटी अच्छी होती है। इसलिए सबसे अच्छा यह है कि हम इसे अपने घर पे ही गार्डन की पत्तियों को इकट्ठा करके बनाएं। तो इसके लिए हमें कुछ सूखी पत्तियों की ज़रूरत होती है, लेकिन मेरे पास इस समय पर्याप्त सूखी पत्तियां नहीं हैं, तो मैं ये नीम की हरी पत्तियां यूज़ कर रहा हूँ। हालांकि आप हरी पत्तियों को यूज़ करके भी leaf compost बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो सभी पत्तियों को किसी पॉलीथीन बैग या बोरी में अच्छी तरह दबाते हुए भर लेंगे, क्योंकि जब ये डिकम्पोज होंगे तो इसकी संक-, इसकी मात्रा जो है वह आधे से भी कम रह जाती है। तो इसीलिए ज़रूरी है कि हम इसे अच्छी तरह से प्रेस करते हुए भरें। ये देखिए, इस तरह से आप इसमें पत्तियों को दबाते हुए भर लें। अगर आप पत्तियों को पॉलीथीन बैग में भर रहे हैं तो पॉलीथीन में जगह जगह पर छोटे छोटे छेद कर लीजिए, जिससे पॉलीथीन बैग के अंदर अच्छी तरह से एयर सर्कुलेशन बना रहे। हालांकि मैं बोरी का यूज़ कर रहा हूँ तो इसमें मुझे छेद करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें एयर सर्कुलेशन बहुत ही अच्छा रहता है। और पत्तियां अगर सूखी हो तो पत्तियों के भरते समय आप वाटर स्प्रे से पत्तियों को थोड़ा सा मॉइस्ट कर लीजिए। आप पत्तियों की एक लेयर भरने के बाद उसके बाद वाटर स्प्रे कर दें, उसके बाद तब जाके दूसरी लेयर आप इस पर बोरे में भरें। बट मैंने जो पत्ती इस्तेमाल किया है वो अभी हरी हैं, तो इसमें ऑलरेडी अभी मॉइस्चर है, इसीलिए मैं इस पर अभी वाटर स्प्रे नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि पत्तियों को अच्छी तरह से डिकम्पोज होने के लिए पर्याप्त नमी और हवा की ज़रूरत होती है। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप मॉइस्चर को बनाए रहें। Leaf compost को तैयार करने के लिए आप किसी भी प्लांट की पत्तियाँ यूज़ कर सकते हैं, बट इसमें घास फूस का यूज़ ना करें, खास करके ऐसे घास जो फ्लावरिंग पे हो या जिनमें सीड बनने लगे हों, क्योंकि घास की जो पत्तियां हैं वो तो आसानी से डिकम्पोज हो जाती हैं, बट उनके सीड रह जाते हैं और जब हम अपने प्लांट में compost का यूज़ करते हैं तो उनमें घास के जो सीड्स हैं वो ग्रो हो जाते हैं। इसलिए आप अपने leaf compost में घास का यूज़ ना करें। और अगर आप अपने compost में घास का यूज़ करते भी हैं तो ऐसे घास का यूज़ करें जिनमें अभी फ्लावरिंग ना हो रही हो या जिनमें अभी सीड ना बने हों, तो अच्छा रहेगा। पत्तियों को बोरी में भरने के बाद आप बोरी के मुंह को किसी रस्सी से अच्छी तरह से बांध दें और इसे आउटडोर ही गार्डन के किसी हिस्से में रख सकते हैं। और लगभग पंद्रह दिनों में एक बार आप बोरी को खोलकर पत्तियों को ऊपर से नीचे अच्छी तरह से पलट दें और उसके बाद फिर से इसमें वाटर स्प्रे कर दें।
ताकि पत्तियों में मॉइस्चर बना रहे बराबर, और फिर से बोरी को बांध के उसे रख दें। इस तरह से छः से आठ महीने में आप की जो ये पत्तियाँ हैं वो अच्छी तरह से डिकम्पोज हो जाएंगी और एक अच्छी क्वालिटी का leaf compost में मिलेगा। तो चलिए हमने इसे बांध दिया है और इसे हम रख देते हैं और इसी इसी प्रोसेस को अपनाते हुए हम देखते हैं कि छः से आठ महीने में इसकी क्या कंडीशन रहती है। तो चलिए देखते हैं आगे। दोस्तों करीब सात से आठ महीने हो गए हैं और हमारा जो ये leaf compost है वह बन के तैयार हो गया है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी कंडीशन कैसी है। तो चलिए मैं फटाफट बोरी को खोल लेता हूँ, आपको मैं दिखाता हूँ। तो ये देखिए हमारा leaf compost अच्छी तरह से डिकम्पोज हो चुका है। अब हम इसे अपने प्लांट्स के लिए यूज कर सकते हैं। और अच्छी तरह से डिकम्पोज leaf compost में किसी तरह की बड़ी स्मेल नहीं आती है, इससे बिल्कुल मिट्टी की तरह सोधी सोधी सी महक आती है। और दोस्तों एक चीज़ मैं बताना भूल ही गया, मैंने तो ये leaf compost नीम की पत्तियों से तैयार किया है। हालांकि आप इसकी जगह पे किसी भी प्लांट की पत्तियाँ यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास नीम के प्लांट हैं तो उससे भी कुछ Leaf लेकर के अपने compost में ज़रूर ऐड करें, क्योंकि नीम हमारे प्लांट को फंगल डिसीज से सुरक्षित रखता है। इसीलिए इसके पत्तियों से तैयार compost हमारे प्लांट को न्यूट्रिएंट्स तो प्रोवाइड करेंगे ही, उसके साथ ही साथ ये हमारे प्लांट को फंगल डिसीज से भी सुरक्षित रखते हैं। दोस्तों अच्छी क्वालिटी के वेल डिकम्पोज leaf compost में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम यानी एनपीके की पर्याप्त मात्रा पाई जाती है। इसके अलावा sulphur, carbon, magnesium, calcium, boron, copper और जिंक जैसे जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं वो भी पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं। इसलिए यह एक कंप्लीट organic fertilizer है। हम leaf compost को अपने प्लांट के लिए organic fertilizer के रूप में तो यूज कर ही सकते हैं। इसके अलावा हम प्लांट्स के लिए पोटेमिक्स तैयार करते समय इसे सॉइल में ऐड कर सकते हैं। यह सॉइल के टेक्सचर को इम्प्रूव करके सॉइल को बिल्ड्रेन बनाने के साथ साथ उस सॉइल की वाटर रिटर्न करने की क्षमता को भी बढ़ाता है। और दोस्तों यह काफ़ी लाइट वेट होता है, इसीलिए सैंड और compost के साथ मिक्स करके इसे हैंगिंग बास्केट्स के लिए पोटेमिक्स बनाने के लिए भी यूज किया जा सकता है। इसके अलावा प्लांट की मल्चिंग के लिए भी इसे हम यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों leaf compost स्लाइटली acidic होता है, इसीलिए हमारे नॉर्मल प्लांट के लिए तो अच्छा है ही, साथ ही साथ अजेलिया, कमेलिया और रोज़ प्लांट जैसे प्लांट जिन्हें थोड़ी सी acidic सॉइल पसंद है उनके लिए बहुत ही अच्छा रहता है। और हमारे सकुलेंट और adenium के लिए सॉइललेस ग्रोइंग मीडिया बनाने में भी हम इसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आप भी अपने गार्डन की पत्तियों और ग्राफ्स क्लिपिंग्स को फेंकने के बजाय उसे यूज़ करें और एक बेहतरीन क्वालिटी का compost अपने घर पे ही तैयार करें। तो आई होप दोस्तों कि आपको आज की यह वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक आपका साथ और प्यार बनाए रहें। Thanks for watching. जय हिंद।